CBSE worldz में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम class 6 maths का चैप्टर 10 जिसका नाम है mensuration, उसकी exercise 10.1 डिस्कस करेंगे। Question number 1, find the perimeter of each of the following figure. तो यहाँ जो फिगर्स दी हैं उसका आपको perimeter निकालना है। अब ये perimeter क्या होता है? कोई भी क्लोज फिगर है उसकी जो बाउंड्री की लेंथ होती है उसको हम perimeter कहते हैं। जैसे ए वाली फिगर की हम बात कर लें तो ये जो पूरी इसकी बाउंड्री है, ये जो इसकी ये पूरी लंबाई है, यही आपका perimeter है। तो कैसे निकालते हैं हम? उस फिगर की जो भी साइड दी होती है उन सबको ऐड कर लेते हैं। जैसे बाउंड्री की लेंथ हमको निकालनी है ना, तो इसे यहाँ से स्टार्ट करें तो यहाँ से यहाँ तक कितनी दूरी है, ये कितना लंबा है, यहाँ से यहाँ तक कितना लंबा है और यहाँ से यहाँ तक कितना लंबा है। तो ये पूरी बाउंड्री आ गई आपकी, यही आपका perimeter, यानी 4 प्लस 2 प्लस 1 प्लस 5 कर देंगे तो पूरी बाउंड्री की जो लंबाई है वो आ जाएगी, यही आपका perimeter है। तो ए वाले के आंसर में हम क्या लिखेंगे, perimeter इक्वल जो भी साइड है उसको ऐड कर लो, यानी 4 centimetre plus 2 centimetre plus 1 centimetre plus 5 centimetre. तो ऐड करने पे आपका आएगा 12 सेंटीमीटर। तो ये ए वाले पार्ट का आंसर हो गया। इसी तरह बी वाले की बात कर लेते हैं। यहाँ पर भी जो आपके साइड दी हैं इन सबको ऐड कर लो, perimeter निकल आएगा। ऐड करने पे आपका आंसर आएगा 133 सेंटीमीटर। अच्छा, ये जो हम साइड को ऐड कर रहे हैं, किसी भी साइड को आप पहले किसको बाद में आप लिख सकते हो। जैसे मैंने यहाँ 35 से स्टार्ट किया, आप 23 प्लस 35 प्लस 40 प्लस 35 कैसे भी लिख सकते हो। यानी इन चारों को ऐड करना है। अब किसको पहले लिखो किसको बाद लिखो, इससे कोई आंसर में फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब सी वाला इसी तरह से हो जाएगा, लेकिन इसमें एक खास चीज़ आपको देखने को मिलेगी कि ये जो फिगर है इसके अंदर जो भी साइड है वो सारी बराबर है। 15 सेंटीमीटर ये, 15 ये, 15 ये, 15 ये। तो कोई भी ऐसी फिगर आपको मिल जाए जिसकी सारी साइड बराबर है, तो आपको क्या करना है, जो साइड की लेंथ है उसको कितने साइड है उससे मल्टीप्लाई कर लेना है। इससे आपका जल्दी हो जाएगा। यानी आप वैसे लिखोगे 15 प्लस 15 प्लस 15 प्लस 15, इसके बजाय आप जो लंबाई है कितना 15 सेंटीमीटर, इसको हम मल्टीप्लाई कर लेंगे कितने साइड हैं, 1 2 3 4, 4 साइड है, तो हम 4 मल्टीप्लाई बाई 15 सेंटीमीटर कर लेंगे, तो ये आपका 15 4 ज़ा 60 होता है, तो 60 सेंटीमीटर आ जाएगा आंसर। अब डी वाली फिगर देखो, ये एक रेगुलर पेंटागन है। पेंटागन में 5 साइड होते हैं और रेगुलर का मतलब सारे साइड बराबर हैं और इंटीरियर एंगल्स बराबर हैं। इसका फॉर्मूला आपने पढ़ा है कि रेगुलर पेंटागन का जो perimeter होता है वो क्या होता है, 5 मल्टीप्लाई बाई जो साइड की लेंथ है वो, यानी 5 मल्टीप्लाई बाई 4। नहीं तो सिंपल जैसे मैंने आपको सी में बताया कि कोई भी फिगर हो उसके साइड अगर सारे बराबर है तो perimeter कैसे निकलेगा, साइड की जो लेंथ है उसको टोटल कितने साइड है उससे मल्टीप्लाई कर दो। तो इस फिगर में देखो 1 2 3 4 5, 5 साइड है और साइड की लेंथ क्या है, हर साइड की लेंथ 4 सेंटीमीटर है, तो 5 4 ज़ा 20 हो जाएगा, यानी 20 सेंटीमीटर इसका आंसर आ गया। ई वाली फिगर की बात कर लें तो देखो यहाँ पर जो फिगर की साइड है उसको एरो लगाकर दिखाया गया है, यानी 1 सेंटीमीटर किसका है, इसके ऊपर जो एरो लगी है, नीचे जो लगी है, यानी ये पूरी जो साइड है ये 1 सेंटीमीटर की। इसी तरह 4 सेंटीमीटर किसका है, इधर से यहाँ तक चले जाएं, इधर से यहाँ तक चले जाएं, इस एरो का मतलब ये है, यानी ये जो पूरी लंबाई ये 4 सेंटीमीटर, इसी तरह ये 4 सेंटीमीटर है और ये 0.5 सेंटीमीटर क्या है, यानी यहाँ तक ये ऊपर तक चले जाओ और यहाँ से आप नीचे चले जाओ, यानी ये पूरा जो है ये आपका 0.5 सेंटीमीटर। इसी तरह से ये वाला भी 0.5 सेंटीमीटर है। फिर 2.5 क्या दिखा रहा है कि यहाँ से आप यहाँ तक चले जाओ और इधर से ये एरो बता रही कि यहाँ तक चले जाओ, यानी ये जो पूरे लंबाई है ये आपकी 2.5 है। इसी तरह से ये आपकी 2.5 है। तो सबको ऐड कर लोगे तो इसका perimeter आ जाएगा। तो एक तरफ से आप ऐड करना स्टार्ट कर दो, जैसे 1 सेंटीमीटर हो गया जो कि ये है आपका, फिर ये 4 सेंटीमीटर है, फिर 0.5, फिर 2.5, फिर 2.5, फिर 0.5, फिर 4। अब आगे आपकी जगह ना हो तो नीचे आप प्लस लगाते हुए आगे लिख सकते हो। तो इन सबको ऐड कर लोगे तो आपका 15 सेंटीमीटर आ जाएगा। अब एफ वाली फिगर देखो, यहाँ भी इसी तरह से करेंगे, जैसे आपका ये 1 सेंटीमीटर हो गया, यानी एक तरह से स्टार्ट करेंगे और मेज़र करना शुरू कर देंगे। कहीं से भी आप लिख सकते हो वैल्यू, लेकिन एक तरफ से एक लाइन से चलेंगे ना तो हमारे लिए आसान होगा कि कहाँ तक हमने ऐड कर लिया, ये दिखता रहेगा। जैसे 1 सेंटीमीटर आ गया, फिर ये वाली लंबाई आपकी 3 सेंटीमीटर है, फिर ये 2 सेंटीमीटर, ये आपका 3 सेंटीमीटर, ये आपका 4 सेंटीमीटर, फिर ये 1 सेंटीमीटर, ये 3, ये 2, 3 4 1 3 2 3 4 1 3 2 3 4, ये आपका इस तरह से पूरी जो बाउंड्री है वो हमारी कवर हो गई और कितनी लेंथ है उन सबको ऐड कर देंगे तो हम, हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से लिख देना है आपको, फिर सबको ऐड कर लोगे तो आएगा आपका 52 सेंटीमीटर। अब इसको आप शॉर्ट तरीके से भी कर सकते हो, यानी कोई भी फिगर है उसमें ये देख लो कि क्या जो शेप है वो रिपीट कर रहा है क्या। कहने का मतलब ये है, जैसे इस फिगर में देखोगे तो ये यहाँ से यहाँ तक ही एल बनना है, इसी तरह से एक एल ये बनना है, थोड़ा सा तिरछा कर दिया गया है, ये आपका उल्टा एल यहाँ बनना है, यहाँ पर एक लेटा हुआ एल बनना है। तो किसी भी एल का perimeter निकाल लोगे और टोटल 4 एल बनने हैं तो 4 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो पूरे का आपका आ जाएगा। जैसे मैं आपको करके दिखा देता हूँ, एक एल की बात कर ले, यहाँ से लेके यहाँ तक, इसमें क्या क्या आ रहा है उसको आप ऐड कर लो। जैसे यहाँ से यहाँ तक ये 1 सेंटीमीटर, फिर ये आपका 3 सेंटीमीटर, ये आपका 2 सेंटीमीटर और ये आपका 3 सेंटीमीटर और ये आपका 4 सेंटीमीटर। तो इसको अगर हम ऐड कर लें, यानी 1 plus three plus two plus three plus four, तो ये कितना आ जाएगा, 13 आ जाएगा। तो ये पूरा एक एल हो गया। इसी तरह ये वाला जो एल बनेगा इसमें भी वही चीज़, और ये वाला जो आपका एल है इसमें भी, और ये जो एल है इसके अंदर भी वही चीज़ें हैं। तो इसको अगर हम 4 से मल्टीप्लाई कर दें तो आपका ये 52 आ जाएगा। ठीक है, तो अगर समझ गए उसको इस तरह से कर सकते हो, नहीं तो जैसे मैंने आपको सिंपल वाला बताया उस तरह से आप कर लेना। तो क्वेश्चन नंबर 1 हमारा हो गया।
आप में से कुछ लोग बुक्स के बारे में मुझसे पूछ रहे थे, तो मैं Oswaal Books को सजेस्ट करूंगा। इसको मैंने देखा है और इससे पढ़ के आप अच्छा स्कोर कर सकते हो, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं, जैसे रिवीजन नोट्स हो गया, इस तरह के माइंड मैप्स आपको मिल जाएंगे, जो इन टेक्स्ट क्वेश्चंस होते हैं जैसे ट्राइदीज वगैरह, उसके डिटेल सोल्यूशन आपको यहाँ मिल जाएगा, और एक्सरसाइज के क्वेश्चन के सोल्यूशन, NCERT एग्जाम्पल जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको यहाँ मिल जाएंगे। फिर जो लेटेस्ट सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग जो कॉम्पिटेंसी या क्रिटिकल थिंकिंग बेस्ड क्वेश्चन है वो आपको यहाँ मिल जाएंगे, जैसे कि पैसेज बेस्ड क्वेश्चन हो गए। ठीक है, तो अगर आपको परचेज करना है तो लेटेस्ट एडिशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से क्लिक करके अमेजन पे डायरेक्ट हो जाओगे, वहां से परचेज कर सकते हो।
Question number 2, the lid of a rectangular box. Lid मतलब ढक्कन, कोई rectangular box है उसके जो ढक्कन है उसके बारे में आपसे बात कर रहा है कि उसके जो साइड है वो कितना है, 40 सेंटीमीटर बाई 10 सेंटीमीटर, यानी एक साइड उसकी 40 सेंटीमीटर है, दूसरी साइड 10 सेंटीमीटर है। तो रेक्टेंगल में आप जानते ही हो कि दो आपका होता है, एक लेंथ होता है और एक ब्रेथ होता है। जो बड़ा वाला होता है वो लेंथ होता है और छोटा वाला आपका ब्रेथ होता है। यानी ये 40 आपकी क्या है, लेंथ है और जो 10 है वो आपका ब्रेथ है। Is sealed all around with tape, तो इस ढक्कन को सील किया गया है, जैसे टेप लगा के हम पैक कर देते हैं ना, उस तरह से किया गया है। What is the length of the tape require, तो जो टेप है वो कितना लंबा चाहिए होगा कि उसके चारों तरफ हम टेप लगा के उसको सील कर लें, पैक कर लें। तो इस तरीके से rectangular बॉक्स है और ये आप देख सकते हो ढक्कन है। तो इसको पैक करना होगा तो हम क्या करेंगे, टेप कहाँ लगाएंगे, ऐसे हम टेप लगाएंगे इस तरह से कि ढक्कन और जो नीचे वाला हिस्सा है बॉक्स वो आपस में फिक्स रहे। इसी तरह से यहाँ भी ऐसे टेप लगाओगे, फिर ये पीछे वाले साइड में भी और इधर साइड भी टेप लगाओगे, यानी पूरा आप इस तरह से टेप लगाओगे इसके चारों तरफ, और लिखा भी है अराउंड यानी चारों तरफ। तो इस तरह से शेप बनेगा, यानी आपका एक रेक्टेंगल बनेगा। उसके साइड आपको दिए हैं 40 बाई 10, यानी एक 40 है दूसरा 10 है। तो बस एक रेक्टेंगल है, इसका एक साइड 40 है दूसरा साइड 10 है, और उसका perimeter निकालना हो तो आप आसानी से निकाल सकते हो, आपने फॉर्मूला पढ़ा है तो वही हम अप्लाई कर देंगे। तो हमको क्या निकालना है, length of the tape required, और ये जो लेंथ है वो किसके बराबर है, जो rectangular बॉक्स का लिड है उसका जो ढक्कन है उसके perimeter के बराबर। तो यही आप लिख दोगे equal perimeter of the lid of a rectangular box. और perimeter रेक्टेंगल का क्या होता है, 2 मल्टीप्लाई बाई ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेथ। तो 2 मल्टीप्लाई बाई लेंथ आपको क्या दिया है, 40 सेंटीमीटर प्लस ब्रेथ आपका 10 सेंटीमीटर। तो ये हो जाएगा 2 मल्टीप्लाई बाई 40 प्लस 10 आपका 50 होता है, यानी 50 सेंटीमीटर। 50 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका 100 आ जाएगा, 100 सेंटीमीटर। और आप जानते हो 100 सेंटीमीटर बराबर होता है 1 मीटर के, तो चाहे तो आप 100 सेंटीमीटर लिख दो ये भी सही है, और चाहे तो आप 1 मीटर लिख दो वो भी सही है। ठीक है, तो चलो हम यहाँ पर 1 मीटर लिख देते हैं, यानी आप यहाँ तक भी लिखोगे तो भी आपका आंसर सही है। Question number 3, a table top measures. Table top क्या है, देखो टेबल में क्या होता है, एक तो उसके 4 लेग्स होते हैं इन जनरल, यानी 4 उसके पाए होते हैं, और ऊपर एक फ्लैट हिस्सा होता है, वो अलग अलग शेप का हो सकता है। जनरली आपका rectangular शेप का होता है, लेकिन सर्कुलर शेप, स्क्वायर शेप या इसके अलावा और भी जो शेप है उनका भी होता है। तो table-top की बात कर रहे हैं, यानी ऊपर वाला जो फ्लैट वाला हिस्सा होता है उसका मेजरमेंट कितना आ रहा है, 2 metre 25 centimetre by 1 metre 50 centimetre. तो इस तरह से हमारा लिखा हुआ है कि एक साइड ये है बाई दूसरा साइड ये है, और दोनों बराबर नहीं, इसका मतलब एक rectangular शेप का table-top है। What is the perimeter of table top, तो table-top का perimeter आपको निकालना है, यानी इस तरह से आपकी टेबल होती है, तो इसका ये वाला जो हिस्सा है ये table-top है, इसका perimeter आपको निकालना है, यानी यहाँ से हम चलेंगे ये लंबाई और ये कितना है, ये कितना है, ये कितना है, तो इसका perimeter आ जाएगा। यानी आप ऊपर से देखोगे तो आपको ये रेक्टेंगल दिखेगा, तो बेसिकली आपको रेक्टेंगल का perimeter निकालना है। तो ये जो आपकी लेंथ ऑफ ब्रेथ दी हुई है ये सिंपल आपको नहीं दी है, यानी मीटर और सेंटीमीटर इसका मिक्स करके आपको दिया हुआ है। तो पहले इसको हम सॉल्व करेंगे और एक यूनिट में ले आएंगे। तो आप पहले लिखोगे length of the table top, तो जो बड़ा वाला है वो लेंथ होगी, यानी 2 मीटर 25 सेंटीमीटर। अब कैसे एक यूनिट में कन्वर्ट करते हैं ये आपने पढ़ा है, मैं जस्ट आपको एक बार रिवाइज करा देता हूँ। आप ये जानते हो कि जैसे देखो ये 2 मीटर है और 25 सेंटीमीटर है, तो सेंटीमीटर को हम मीटर में बदल लेंगे तो अपना काम हो जाएगा। तो सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए हम 100 से डिवाइड करते हैं, यानी 25 को 100 से डिवाइड कर देंगे। तो किसी भी नंबर को 100 से डिवाइड करते हैं तो उस नंबर के राइट से चलते हुए दो डिजिट के बाद डेसिमल लगेगा, यानी राइट से चलेंगे तो 5 मिलेगा, 2 मिलेगा, उसके बाद डेसिमल, और उससे पहले हम 0 लगा देते हैं। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, 2 मीटर प्लस 0.25 सेंटीमीटर, तो ये आपका हो जाएगा 2.25 सेंटीमीटर। इसी तरह breadth of the table top 1 metre 50 centimetre, तो ये क्या हो जाएगा, 1 मीटर प्लस 50 का क्या हो जाएगा, इसको मीटर में बदलेंगे, सॉरी देखो यहाँ 0.25 मीटर, थोड़ा यूनिट पे ध्यान देना, तो ये मीटर होगा और ये 2.25 मीटर आपका आएगा, तो ये 0.50 मीटर, तो ये हो जाएगा 1.50 लगा सकते हो या चलो 0 लगा ही देते हैं, क्योंकि लास्ट में जो 0 होता है डेसिमल वाले नंबर के उसका कोई मतलब नहीं, उसको लगाओ चाहे हटा दो। तो 1.50 मीटर आ गया। Perimeter of the table top ये क्या हो जाएगा, 2 मल्टीप्लाई बाई ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेथ, तो 2 मल्टीप्लाई बाई लेंथ हमारी क्या है 2.25 मीटर प्लस ब्रेथ हमारी 1.50। अब इन दोनों को ऐड कर लो, यानी 2.25, डेसिमल के नीचे हम डेसिमल लगाते हैं, डेसिमल से पहले 1 है, डेसिमल के बाद 5 और 0 है, तो इसको ऐड कर लो, 5 प्लस 0 आपका 5 होता है, 2 प्लस 5 आपका 7 होता है, और ये डेसिमल आ गया, 2 प्लस 1 आपका 3 हो गया, तो ये हो जाएगा 2 मल्टीप्लाई बाय 3.75 मीटर। अब 2 को मल्टीप्लाई करना 3.75 से, तो आप रफ में कर सकते हो या साइड में जगह है तो वहाँ दिखा सकते हो, यानी ऐसे लिख देना 3.75 मल्टीप्लाई बाय 2, तो टू फाइव ज़ा टेन का 0 यहाँ 1 कैरी, टू सेवन ज़ा फोर्टीन और 1 फिफ्टीन का 5 यहाँ 1 कैरी, टू थ्री ज़ा सिक्स और ये 7 हो गया, यानी 750। और दो डिजिट के बाद डेसिमल लगा था, राइट से चले तो यहाँ पर भी दो डिजिट के बाद लग जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा 7.50 मीटर। अब लास्ट में ज़ीरो का मतलब है नहीं तो इसको हटा भी सकते हो, यानी सिंपल आप लिख देना 7.5 मीटर। तो ये क्वेश्चन नंबर 3 हमारा हो गया। Question number 4, what is the length of the wooden strip require to frame a photograph of length and breadth 32 centimetre and 21 centimetre respectively. तो आपको लेंथ बतानी, लंबाई बतानी है वुडन स्ट्रिप की, लकड़ी की पट्टी की, जिसकी ज़रूरत है हमको एक फ़ोटो फ्रेम बनाने के लिए। और उस फोटोग्राफ की जो लंबाई चौड़ाई है वो आपको दी हुई है कि लेंथ आपकी 32 सेंटीमीटर और ब्रेथ आपकी 21 सेंटीमीटर है। यानी इस तरह से फोटो फ्रेम होता है, आपने देखा होगा, तो बीच में फोटो होगी और चारों तरफ फ्रेम लगेगा, तो ये लकड़ी के इस तरह से फ्रेम है। तो जिस शेप की फोटो होगी उसी शेप का उसका फ्रेम भी होगा, और फोटो की जो लंबाई और चौड़ाई होगी उतना ही लंबा चौड़ा आपका ये फ्रेम होगा। तो ये वाला हिस्सा इसकी लेंथ हो गई और ये इसकी ब्रेथ हो गई। तो ये पूरा इतनी लंबी हमको लकड़ी की पट्टी चाहिए, वुडन स्ट्रिप चाहिए फ्रेम को बनाने के लिए, यानी पूरी बाउंड्री करनी है फोटो की। तो उस फोटो का हम perimeter निकाल लेंगे, उतनी ही बड़ी हमको लकड़ी चाहिए होगी।
तो एक लकड़ी ऐसे ऊपर लगा देंगे, एक साइड में लगा देंगे, फिर एक नीचे लगा देंगे और एक लेफ्ट साइड लगा देंगे, तो ये पूरा फ्रेम बन जाएगा। तो आप लिखोगे length of the wooden strip required to frame a photograph, ये बराबर होगा किसके, जो फोटोग्राफ का perimeter है, इक्वल perimeter ऑफ फोटोग्राफ। तो फोटोग्राफ आपकी रेक्टेंगुलर शेप की है, तो रेक्टेंगल का जो perimeter है उसका फॉर्मूला लगा देंगे, यानी two multiply by length plus breadth. तो टू मल्टीप्लाई बाई लेंथ आपकी क्या दी है, thirty two centimetre plus breadth आपकी 21 सेंटीमीटर दी है। टू मल्टीप्लाई बाई थर्टी टू और 21 को ऐड कर लेंगे, 30 और 20 आपका 50 होता है, 53 हो जाएगा, यानी 53 सेंटीमीटर। और 53 और 2 को मल्टीप्लाई कर लोगे तो आपका 106 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो 106 सेंटीमीटर ये आपका आंसर आ गया। तो क्वेश्चन नंबर 4 हमारा हो गया। Question number 5, a rectangular piece of land, यानी एक ज़मीन का टुकड़ा है जो कि रेक्टेंगल शेप का है, उसका मेज़र दिया हुआ है, यानी उसकी लंबाई चौड़ाई दी है, कितना है 0.7 किलोमीटर बाई 0.5 किलोमीटर, यानी लंबाई जो है लेंथ 0.7 किलोमीटर है और विड्थ उसकी यानी जो ब्रेथ है वो 0.5 किलोमीटर है। Each side is to be fenced with 4 rows of wire, यानी उसकी फेंसिंग करनी है, चारों तरफ से उसको घेरना है। जैसे खेत वगैरह में आप देखते हो ना, वो तार लगा के घेर देते हैं ताकि कोई जानवर वगैरह अंदर ना जाए और फसल को ख़राब ना कर दे, उसी को फेंसिंग कहते हैं। यानी एक तरीके से वायर वगैरह का इस्तेमाल करके एक बाउंड्री बनाई जाती है, तो वो बनानी है with 4 rows of wire, यानी 4 रो बनेंगी वायर की। अब इसका मतलब क्या है अभी मैं आपको बताऊंगा। तो इसमें पूछ क्या रहा है, what is the length of the wire needed. तो जो वायर है जिससे हम फेंसिंग करेंगे, चारों तरफ घेरा बनाएंगे, वो कितना बड़ा हमको चाहिए होगा। तो अगर एक तार को हमको चारों तरफ लगाना है तो हम क्या करेंगे, क्योंकि रेक्टेंगुलर लैंड है, जैसे मान लो ये लैंड है, तो हम क्या करेंगे, तार एक तरफ से ये ऐसे लगा देंगे, फिर एक तार ऐसे लगा देंगे, ऐसे लगा देंगे, ऐसे करके लगा देंगे, तो ये पूरा बन जाएगा। तो तार कितना बड़ा चाहिए होगा, हम सिंपल perimeter निकाल लेंगे, क्योंकि बाउंड्री बाउंड्री पे हमको तार लगाना है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ हमसे ये कह रहा है कि 4 रो ऑफ वायर चाहिए, यानी एक तार से हमको घेरा नहीं बनाना है। कहने का मतलब ये है, आपको मैं इमेज दिखाता हूँ। यहाँ पर इस फोटो में देखो, ये फेंसिंग की गई है, एक तरह की बाउंड्री बनाई गई है। तो यहाँ देखोगे एक तार आपका ये ऐसे जा रहा है, उसके नीचे एक और तार जा रहा है, फिर ये एक और जा रहा है और ये एक जा रहा है, ठीक है। यानी एक तार का इस्तेमाल करके चारों तरफ से इसे नहीं बनाया गया, बल्कि 4 तार का यूज़ किया गया है, एक के नीचे एक इस तरह से लगाया गया है। तो अगर आप perimeter एक निकालोगे तो एक तार की लंबाई आ जाएगी कि एक बार पूरा चक्कर लगाने में कितने बड़े वायर की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन नीचे एक और तार आपको लगाना है, उतना ही बड़ा, वो पूरा चारों तरफ से घेरना है, फिर एक और तार चारों तरफ से घेरना है, फिर सबसे नीचे एक और तार लगेगा जो चारों तरफ घेरेगा। तो एक बार तार आपने लगा दिया, फिर दोबारा इस तरह से तार आप लगाओगे, फिर उसके नीचे एक और तार लगाओगे और फिर एक और तार आप लगाओगे। इस तरीके से 4 तार आपको लगाने हैं। तो एक बार ये जो इस तरह से बनेगा, इसका perimeter लगा लोगे तो एक वायर का आपका आ जाएगा।
और फोर से जब मल्टीप्लाई कर दोगे तो टोटल आपका आ जाएगा। इसी तरह से जितने भी रो आपकी वायर की होंगी उससे आपको मल्टीप्लाई करना है perimeter निकालने के बाद। क्यों कर रहे हैं समझ रहे हो ना कि अगर एक तार से हमको चारों तरफ घेरना होता तो सिंपल perimeter निकाल लेते, काम अपना बन जाता कि पूरा जो लैंड है, ज़मीन है, उसके चारों तरफ हम बाउंड्री बाउंड्री में तार लगाना है। लेकिन एक तार नहीं लगाना बल्कि चार लाइनें तार की लगानी है, जैसे कि इस फिगर में दिया हुआ इस तरह से लगानी है। तो सबसे पहले हम perimeter निकाल लेंगे। Perimeter of land equal to multiply by length plus breadth. तो टू मल्टीप्लाई बाय लेंथ हमारा 0.7 किलोमीटर है प्लस 0.5 किलोमीटर ये ब्रेथ है। अब 0.7 और 0.5 को ऐड कर लो, मैं यहाँ डायरेक्ट बता देता हूँ, आप साइड में कर सकते हो। ये आपका 1.2 किलोमीटर आ जाएगा। अब 2 और 1.2 को मल्टीप्लाई कर लो, ट्वेल्व टू से ट्वेंटी फोर यानी 2.4 किलोमीटर आ गया। ये तो perimeter आ गया लैंड का। हमको perimeter नहीं निकालना, हमको उस लैंड के चारों तरफ तार लगाने हैं और एक नहीं चार तार लगाने हैं, चार लाइन एक के ऊपर एक इस तरह से करते हुए। तो जो perimeter आया है ये तो एक जो हम रो बनाएंगे तार की उसकी लंबाई आ गई, चार का निकालना है तो फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। इसी तरह जितने भी रो होंगी वायर की उस नंबर से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे हमसे कह दिया कि टेन रो हमको वायर की लगानी है तो जो perimeter आएगा उसको टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो आप लिखोगे लेंथ ऑफ वायर नीडेड ये किसके बराबर होगा, four multiply by perimeter of land. Perimeter of land क्या है, 2.4 किलोमीटर, 2.4 को 4 से मल्टीप्लाई कर दो तो आपका 9.6 किलोमीटर आ जाएगा। तो इतना लंबा हमको वायर चाहिए होगा उस रेक्टेंगुलर पीस ऑफ लैंड को चार रो के साथ घेरने में, फेंस करने में। तो क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा हो गया और इस वीडियो में हम यहीं तक रखते हैं क्योंकि एक्सरसाइज बड़ी है, तो बाकी के क्वेश्चन आगे की वीडियो में आएंगे। कि और वीडियोस अगर आपको देखनी है तो इस तरह से आपका मोबाइल होगा, वीडियो चल रही होगी, पहले आप वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नीचे आपको मोर लिखा होगा वहाँ क्लिक करना है, फिर यहाँ भी आपको मोर लिखा है यहाँ भी क्लिक करना है, स्क्रॉल डाउन करोगे तो ये आपका ये पूरा डिस्क्रिप्शन है, तो इसके अंदर आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, ठीक है, साइंस मैथ इस तरह से। तो जिस चैप्टर की वीडियो आपको देखनी है उस चैप्टर का नाम लिखा हो, उसके साथ एक लिंक होगा साइड में या नीचे, उस पर आपको क्लिक करना है, तो उस चैप्टर की प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी और सारी वीडियो वहाँ से उस चैप्टर की देख सकते हो। Okay, thank you.